हलो किट्स टूदे वी आर गूंग टू स्टडी चैप्टर सेमंटिन नेशनल मुवेंट नेशनल मुवेंट के बारे में पढ़ेंगे जो की 1885 से लेकर 1918 तक चलाओ बारती इतिहास में चांग्रेस का उद्हेएक महत्वपून घटना थी और यह जो कांग्रेस का जो जन्म हुआ है वो एक या दो दिन में नहीं हुआ है एक यह दो दिन की सोचल और फाउंडेट बाई देखिए किपिंग दव्यू किपिंग दव्यू दर रिजनल और प्रोविंशन निर्स है चैत्री और प्रोविंशन प्रांती आवशक्ता को ध्यान में रख कर कई पॉलिटिकल और सोचल और अर्गनेजेशन बनी हैं उसमें सब कुछ देखिए 18 1851 में British Indian Association जो कलकाट्टा में बना 1852 में Bombay Association in Bombay में बना 1852 में Bombay Association Bombay Bombay में बना 1852 में Madras Native Association in Madras यह ओर्गनेजेशन थे Most of the members of these bodies belong to higher class इन इंडिया और इसके जो सद्दशी जो थे वो मेंबर्स जो थे फिर इसके बाद बहुत सारे और भी एसोशियेशन अस्तित्व माय बने उसमें में 1817 में पुना सार्वजनिक सभा फिर 1876 में इंडियन अशोशियेशन उसके बाद में 1884 में मैड्रास महाजन सभा और फिर 1885 में बॉंबे प्रसिदेंसी अशोशियेशन बना इस पाकार से ये अशोशियेशन बने प्रस्टे। अचिवेशन बने उसमें प्रस्ट इस सभादा इस अशोशियेशन इन कलकथा में बनाया शुरेंद्राथ बनर जी कौलिफाइट ग्वालिफाइट निएर इंडियन सिविल सर्विसेशन ओर सुरेंद्राथ जो बनर जी थी उन्होंने civil services को qualify कर लिया he was the first Indian leader who organized the people from different parts of India in December 1883 in all India national seminar फिर उन्हों ने all India national seminar आयुजित किया December 1883 में और उसने उन्हों ने क्या किया अलग-अलग भारत के अलग-अलग भागों से लोगों को आमंत्रित के हमाँ पर उस organization में उस सेमिनार में स्वरी ही अगें इन्वाइटे नेशनल conference in 1885 इन कलकत्ता और कलकत्ता में 1885 में फिर से उन्हों ने national conference आयुजित की इंडियन national Congress के घर हम बात करें 72 delegates from all the presidencies and provinces of India met at Mumbai from 28 to 30 December in 1885 1885 में 28-30 December तक अलगलग प्रांतों के 72 delegates आये प्रतिनिधी आये मंबे में this conference was praised by व्यमेश चंद्र बेनर जी इस conference was presided by व्यमेश चंद्र बेनर जी और इस conference के अध्यक्षित किसने की व्यमेश चंद्र बेनर जी ने की दस इंडियन national Congress was born और इस पकास से इंडियन national Congress का जन्म हुआ रिटायर बिटिस officer A. O. Hume played an important role in the formation of the Congress और Congress के formation में retired British officer A. O. Hume उन्होंने एक महतोपुनों धूमी का निभाई आए Congress के formation में Congress के बनने में इस्तब्स चंद्री सिंड्रेंक्श इंडियन लीडर्स और उस्टार्थ कांट्री के उन्होंने क्या किया जो इंडिया के जो में लीडर्स जो थे मुंबे और जो पहला जो सेशन था गोकुल दास तेजपाल संस्क्रिट कोलेज जो मुंबे में हैं वहाँ पर उन्होंने पाटिसिपेट किया ठीक है फिर इसका मॉडरेट कांग्रेस और इट्स वर्किंग 1885 तू 1905 और जो मॉडरेट कांग्रेस थी उसके जो वर्किंग जो थी उसके जो कारे थे कब से कब तक 1885 से लेकर 1905 तर दा कॉंग्रेस एडप्टेड मॉडरेट पोलिसी इन इस अर्ली इयर्स ऑफ इस फाउंडेशन जब उनके जो शुरुवाती जो यह जो थे फार्मेशन के फाउंडेशन के उन्हों में उस समय उन्होंने मॉडरेट पोलिशी अपना ही बहुलकुल उदारवादी पोलिशी उन्होंने अपना ही और वहापन उनकी जो इनिशिल डिमांड्स थी वो थी आपनेश कि रिप्रेजेनटेशन अफ इंडियंस प्रविंशन epic प्रविंश प्रांती यह open ऑन्य इंडियां मायोजींत होने चाहिए और जो मुआज ऊसको भ्हून開始 अभिंदान स्य कुद्रेशन में करफ ही इंडियां होने सिख्षा का प्रशार प्रशार हो प्रचार प्रशार हो इंड़ेसे बने मिले किसानों को filosا अमेंड मेंट इनार्म एक्ट गत हो उसमें उनको क्या हो रिलीफ मीले तरीं में एमेंड़ म्रें कुछ सुधार रहों कॉंग्रस लीडर्स लाइक दादा भाइन नहरो जी बद्रुदिन तयवा जी फिरोट्सा महता सुरेंद्रनाथ बेनर जी महादेव गोविंद रानाडे गोपाल करस्न गोखले रहमतुल्ला सयानी आनंद चटालू यह सबी जो कॉंग्रस लीडर्स है संक्रन नायर रमेश्चंग्रदत्त वर आप दर वर अप बिलिफ देट वहर वहनेवर ब्रिटिस गोवर्मेंट विल रियलाइज दरलेवेंट आप देरिमांट दोस्ट विल बी अट्रूमिली मैड इस पकार के जो नेता यह सभी इन्टिमांड में मतलब भाग लिया था इन् फिर आएगा पार्टिशन आप बेंगल इन 1905 उन्नी सो पांच में बंगल का विभाजन हुआ लाड करजन के द्वारा वह वाइसरार के रूप में 1899 में आये हैं पर और उनका जो एक जो डिसिजन उनका था एट्रोसियस डिसिजन स्कोलते हैं बहते खराब डिसिजन जो थ वो था डिविजन अब बंगल का विभाजन उस समय बंगल जो था बिहार और उडिसा दोनों मिलके बंगल था दा नेशनलिस अक्टिविटीज वर ओन दर राइस और रिवलुशनरीज वर राइसिंग दा बैनर्स अफ रिवोल्टर दूरिं करजन्स टेन्यर इन बंगल और आब देखीया जितनाUSE इनक्टिविटीज जो थी राष्ट्री जो कारे कारे कहीं जो थी वर ऑन दे राइस वह कोँ है पर थी और रिवुलुशनरी ज ूर राजिंग द बैनर्स एंस जो पर लिए टानूर धार लॉठीकाई बैनर थे वौ एनर एद्ट्वा विदशन का ट देन्यूर था समय कर्जन फालोड दा पॉलिसी अप डिवाइड एंड रूल इन आडर टुक कर्टेल दोस एक्टिविटीज और जो जो एक्टिविटीज चल रही थी उनको रोकने के लिए लाड़ गर्जन ने क्या किया एक पॉलिसी अपनाई डिवाइड एंड रूल इसको वह तोड़ना चाहता था ताकि जो नेशनल मुव्मेंट जो चल रहा है वह कमजोर हो जाई देरफोर ही डिवाइड बेंगॉल इंट टू इन 1905 इसने उसने बंगाल को दो भागों विभाजित कर दिया इस्टन पार हैड मैजोरिटी आप मुसलिम तो जो इस्टन पा में विरोध हुआ राइज आफ एक्स्रिम्स इन कॉंग्रेस कॉंग्रेस में एक्स्रिम्स का जो उदय हुआ है वो देखिए अब देखिए जो कांग्रेस का जो शेशन था है वह पर क्या हुआ दा क्रिटीसिस्म आफ गोवर्मेंट बीकेम शार्प वह पर जो गोवर्मेंट की जो आलोजना हो रही थी वो तेज होती गई और ये डिमांड आगाई मतले एंड इस्ट्रॉंग डिमांड वर बिंग पूट अप ग्रेजूली और डिमांड को मांगे उह पर दीरे दीरों मांगे रखी गए उह पर कांग्रेस का जो सेकंड सेशन जो हुआ उसमें की स्पीकर ने कहा एवरी नेशन हैस राइट तो शेप इट्स डिगनिटी हर रास्ट को अधिकार है कि वह अपने भागिकान को शेप दे आकार दे बट आर वी बिंग रूल्ट बाइवर्सेल्स क्या लेगिन क्या हम खुद क हैं जब कांग्रेस के अंदर यह आइडिया बढ़ा ब्रिटिस गवर्नमेंट बिगन तो अपोस्ट ऑर्गनाजेशन तो ब्रिटिस गवर्नमेंट ने क्या किया इस ऑर्गनाजेशन को का विरोध करना शुडू कर दिया कि अन्यू ट्रेंड आप एक्स्ट्रिज्म डवलप्ट इन दे कांग्रेस और कांग्रेस में उगरवाद का एक नया ट्रेंड चला 20 20 सतवदी के प्रारणभीक वर्षों में इस new trends sun the tradition of putting up a request before the government और इस train से क्या हुआ कि government के सामने जो रिक्वेस्ट की जो ट्रेडिशन देव और रिक्वेस्ट जिसको हिंदी में क्या बोलेंगे प्राट्ना की कि महीं को इसा कर दो तो वो क्या खत्म हो गई भालागधर तीलक लाला लाजपत राई एंड बिपिन् चंद्रा पौल वख प्रॉपे लेटर्स आप धिस-्थी और जो नाइडेलोजुी थी इसका प्रोपेगेटर्स को थें इसका प्रचार किस ने किया अंब गादर तीलक लाला लाजपत्राय विपिन् जी है ठोज्वा डिबोट स्पेटलेटिकल उखणिंग्ण अमंग टपीपल प्डश्रेश्थ ने अमने जो पॉलर फेस्टिबल जो थे गणपथी और सीवाज्वी उनका हरान होने लिया कैने के लिए लोगों में राजनितिक जाहरूता के लिए नहीं यह जो गणपती और सिवाजी फेस्टिवल है इनका उन्होंने उप्योग किया दे आज्सों डवलप्ड न्यू मेथर्स आप पॉलिटिकल एजिटेशन लाइक हड़ताल्स और उन्होंने अंदोलन का एक और स्वरुप लाए वो उन्होंने हडताले कि और फोरेंड गूड्स जो भी है विद्यसी माल जो है उनका बहिश्कार किया इस प्रकार से राइस अब एक्स्रिमिज्म इन कांग्रेस हुआ कांग्रेस दो गूप में विभजन हुआ एक्स्रिज्म और मोडरेट्स इन अर्ली यह अब ट्वंटिफ सेंचुरी बीश्वी सताप्दी के पहले प्रानदी जो वर्स थे उन्होंने कांग्रेस जो है दो गूप में बढ़ गई एक्स्रिम और मॉडरेट गूप में उग्रवाद और नरम दल में हुआ इन्धीज्म यह trend of extremism came into being और इस प्रकार से extremism का जो trend है वास्तित्व में आया the prominent extremist leader लाल बाल और पाल यह प्रमुख उग्रवादी नेता जो थे तीलग हेट सेट तीलग ने कहा स्वराज जी मैं बर्थ राइट एंड आई मस्ट हेव इड तीलग ने कहा कि स्वराज जी मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा इस परकार से यह आपका पहला पार्ट समाप्त होता है अपर बहुत बहुत धन्यवाद